गुदुकुल के अमें कक्षाओं में आप सभी विद्व्याथियों का स्वागत है छगन अपने जिन्दगी में हमेशा सकरात्मक सोच रखें बच्चों के साथ खेल कूद करें प्रक्रिति के साथ सजे संदे पक्षियों की चहचाहट जील की कलकलाहट नदियों और प्रक्रिति के साथ खेलें प्रक्रिति के वातावरन में स्वयम को समाहित करें तनाओं से दू रहें मस्त रहें व्यस्त रहें यहीं जिन्दगी का फलसपा है, यहीं सफलता का मापड़न प्रे करती है अब प्रकृति की जितने नजदीक आएंगे उतना ही जीवन में सांती और सुकून पाएंगे इसलिए एक स्वस्त जीवन सैली को अपनाएं और अपने जिन्दगी को सांती, शुकून और विकास के पतपर अगरसर करें चदगन, विगर्द कच्छाओं में हम लोगों ने मुगल समरज के इस्थापत कला के बिताज बादशाह इस्थापत कला का स्वर्नकाल जिसके बारे में कहा जाता है, साजहां के बारे में अध्यन किया था आज शुकून इसी गतिविधी को आगे बहते हुए अपने नोट्स कौपे में हैडिंग मनाईगा और अंजेब और अंजेब लिखिए इसका वास्तविक नाम आलमगीद था इसका वास्तविक नाम आलमगीद था इसका जन्म 1618 में इसका जन्म 1618 में उज्जैन के निकट दुहद दुहद नामकस्थान में हुआ था नेक्स्ट और अंग्जेब के पिता साजहां एवां माता मुम्ताज थी साजहां के चार पुत्र थे चार पुत्र थे नमर एक डारासिको नमर दो और अंग्जेब नमर तीन सासुजा नमर चार मुराण साह सुजा नमर चार मुराद और अंग्जेब साजहां के सासंकाल में दक्छिन भारत अथाद दक्तन का दक्छिन भारत अथाद दक्तन का वाइसराय था दक्तन का वाइसराय अथाद गवर्नर था गवर्नर प्रमुख सुबेदार था यह दो बार यह दो बार डक्छिन भारत का का सुबेदार बनाया गया था नमर एक 1636 से 1636 से 1644 नमर दू 1652 से 1657 1652 से 1657 नेक्स्ट और अंजेब पहला मुगल बात्सा था जिसका दो बार राज्याभिसेक हुआ था जिसका दो बार राज्याभिसेक हुआ था प्रथम 1658 में आगरा में आगरा में तथा दिती 1669 में दिल्ली में दिल्ली में नेक्स्ट और अंजेब की नितियां मुगल समराज के पतन के लिए और अंजेब की नितियां को हम दो भागों में विभाजित करते हैं करते हैं करते हैं नमर एक नमर एक शकारात्मक पक्च शकारात्मक पक्च नमर दो नकारात्मक पक्च अब लिखेगा heading बने गएगा श्रुगन और अंजेब के वेक्तित्तु के सकारात्मक पक्ष पक्ष और अंजयब के व्यत्तित्व के सकारात्मक पक्ष लिखे नमर एक और अंजयब मुगल सासकों में सबसे ज़ादा चरित्रवान था और अंजेब मुगल साशकों में सबसे जाड़ा चरित्रवान था इसने नित्य संगीत विश्यावर्ती पर रोक लगा दी थी इसने नित्य शंगीत विश्यावर्ती पर रोक लगा दी थी इसने मदिरा पान सराव अफीम चरस गांजा अफीम चरस गांजा एवं अन्य नसीले पराथों पर रोक लगा दी थी रोक लगा दी थी इसने तुला दान प्रथा अथाथ राजा को सिकों से तौला जाना पर रोक लगा दी थी नेक्स्ट इसने जरोखा दर्शन अथाथ बादसा राजमहल के जरोखे से से एक निश्चित समय पर समय पर प्रजा को दर्शन देते थे थे इस प्रथा पर और अंजेव ने रोक लगा दी लगा दी नेक्स्ट इसने सिकों पर कलमा खुदवाना बंद करवा दिया सिकों पर कलमा खुदवाना बंद करवा दिया इसने राजकोस से एक भी पैसा नहीं लिया राजकोस से एक भी पैसा नहीं लिया तथा तोपी सिलकर तोपी सिलकर एवं कुरान की आयते लिखकर उसे बाजार में बेचकर अपना गुजारा करता था करता था कप्रेट छादगन नेक्स पांट लिखे गए और अंजेव एक मित वई मित वई यानि कम खल्चिला मित वई अथाद कम खल्चिला सासक था कम खल्चिला सासक था खल्चिला सासक था नेक्स्ट और अंजेव को उसके व्यक्तित में नहित नहित अच्छे गुनू के कारण के कारण जिन्दा पीर बहुत इंपर्टन कोस्टन चाद गाण जिन्दा पीर पीर या चलता फिरता दर्वेश दर्वेश अठाद संत चलता फिरता दर्वेश अठाद संत कहा जाता है संत कहा जाता है जाता है नेक्स्ट और अंजेव के समय समय सबसे जादा जादा हिंदू मनसबदार थे हिंदू मनसबदार थे जिनकी संख्या एक बटा तीन अठाद तैटीस ततिसत थी एक बटा तीन अठाद तैटीस ततिसत थी थी यह है जादगन और अंजेव के वक्तितू के सकारात्मक पक्ष आपको शकरात्मक और नकरात्मक पक्ष दोनों, देखने को मिलेंगे किसी में नकरात्मक पक्ष यादा होते हैं यह मानो का विजिश्ट Anglo है यह जाद गा द दखेगा जादगन और अंजेव के वक्तितू के चरित्र चित्रन को हम लोग करते है तो हमें दो पहलो निज़र आते हैं सकरात्मक पक्ष और नकरात्मक पक्ष छद्गन औरंजेव के वेक्तितु में positive क्या है सकरात्मक क्या है अच्छी बाते क्या है आप किसी भी वेक्तितु के पहले सकरात्मक पक्ष को ढूड़िए तो आपको निराशा हाँ नहीं लगेगी आपको अंदर से इस्षा, द्वेश या उसके पती नफरत की भावना नहीं आईगी छादगन है ना क्यों? क्योंकि आप यदि किसी चीज में भी positive दखोगे तो फिर आपको उसको negativity नजर नहीं आईगी नेगटिविटी कम नजर आईगी है ना तो इसलिए हमें सब positive पक्ष किसी के देखिए नेगटिव तो छादगन सब में है इंसान तो भगवान में भी negative धून लेता है तो इंसानों की आवकाद क्या है? है ना तो छादगन ध्यान जेगा क्या है रहने वाला या सासर जिंडा पीर या चलता फिता दर्वेश कहा जाता है छादगन पुछेगा किस मुगल सासर को जिंडा पीर या चलता फिता दर्वेश या संत कहा जाता है और अंजेब को कहा जाता है छादगन क्यों कहा जाता है? गीत संगीत पर रोक लगा दी बातसाहों का सबसे पसंदिदा सौक गीत संगीत नित्य रोक लगा दिया विश्यादुती पर रोक लगा दी छदगन जितने भी नसिले पदाओं थे मदिरा, अफीम, चरस, गांजा, तमाकू सबहों पर रोक लगा दिया जितने भी दिखावे की तथा थी तुलादान प्रथा राजा को तराजू में तुला जाता था शिक्पों के दोरा और उस शिक्पों को गरीबों में बार दे जाता था और अंजेव ने पुछा क्या इससे तुम करीबी दूर कर दोगे क्या तुम्हारा मकसर है केवल बाज़ा को खुश करना और उसे काम निकलवाना नहीं मैं ऐसे दिखावे को मैं नहीं मानता हूँ तुलादान प्रथा पर भी उसने ज़डगन रोग लगा दी थी राजा को सि करती थी उनको सलाम करती थी और अंजेव ने कहा नहीं तुम इस समय में कुरान पर हो शरियत पर हो अल्लह को याद करो खुदा की इवादत करो उससे तुम्हे फाइदा होगा मेरे दर्सन से तुम्हें कुछ नहीं मिलने वाला है इसलिए इसने जहरूखा दर्सन पर भी द राशंगित तो हैं ग्रहन करने योग्य हैं प्रणा स्रोथ हैं प्रणा दायक हैं छदगन राजकोष से या एक रुपया भी नहीं लेता था और जनता को कहता था अपने मंत्रियों को कहता था कि राजकोष में जो डाली गई कमाई है वो जनता की गाली कमाई है जनता से लिए कर गुजारा करता था नित्तु के पहले भी इसने दो रूम भर करके टोपियां रग दे थी और कहा था अपने दरबारियों से कि इन टोपियों को बेज करके जितना खर्च आएगा उतने ही से मेरे अंत्रियों की बारी आती है तो सभी एक हो कि आपको को या पती है जनता को आदत है कितनी बभी बात है यह और अन्जेब ने एक नया रास्ता दिखाया चाहिक नई मिशाल कायम की टोपी सिल करके गुजारा किया कुरान की आयते लिख करके गुजारा किया लेकिन राजकोस से एक भी रूपया नहीं लिया इसलिए से चलता फिता दर्वेश यह जिन्दा पीर भी कहा जाता है तो छटगन और अंजेब का जीवन हम एक सबग देता है कि चलतवान बनना चाहिए और प्रजा के हित के बारे में सोचना चाहिए यह इसके वक्तित्व के पॉजिटीव पहलू है शकारात्मक पहलू है ध्यान दखेगा पुशेगा किस मुगल बासा ने तुलादान प्रथा पदोक लगा दी और अगजेव में लगा दी उर्णजेव जिंदा पीर चलता फिता दरवेश या संथ कहा जाने वले शाषक और अभेडिंग मनेगा चाहिए बको और अगजेव के वक्तित्व के नकलातमक पहलू और अंजेब के वक्तितु के नकरात्मक पहलू पहलू लिखे नमबर एक सबसे कटर सुनी मुसल्मान सासक था सबसे कटर सुनी मुसल्मान सासक था धार्मिक रूप से अत्यधिक कटर होने के कारण किवल इसलाम धर्म को सरुसेस्ट कटा था इसलाम धर्म को सरुसेस्ट कटा था बाकी धर्मों के पती इसके मन में सम्मान की भावना नहीं थी नहीं थी थी या भारत को दारूल हर्म अथाद काफिरों का देश कहता था कहता था तथा इसे दारूल इसलाम इसलाम अथाद इसलामिक रास्ट बनाना चाहता था इसलामिक रास्ट बनाना चाहता था नेक्स्ट इसने हिंदूँ पर पर तिर्थ यात्रा कर एवं जजिया कर लगा दिया लगा दिया नेक्स्ट इसने सिखों के नौवे गुरू गुरू पेग बहदूर पेग पेग बहदूर की हत्या दिल्ली के के चांदनी चौक में करवा दी दिल्ली के चांदनी चौक में करवा दी दी नेक्स्ट इसने जार सर्दार जार सर्दार गोकला की हत्या गोकला की हत्या मतुरा में करवा दी मतुरा में करवा दी दी नेक्स्ट इसने इसने सीवा जी के पुत्र संभा जी संभा जी की हत्या करवा दी तथा सीवा जी के पौत्र सीवा जी के पौत्र एवं संभा जी के पुत्र संभा जी के पुत्र संभा जी के पुत्र साहु को साहु को मुगल कैद में डाल दिया मुगल कैद में डाल दिया सिख्थों के अंतिम गुरु गुरु गोविन सिंग के गुरु गोविन सिंग के दो नो निहाल पत्रों फते सिंग एवाम जोरावल सिंग फते सिंग एवाम जोरावल सिंग जोरावल सिंग के दिवार में चुनवा कर प्लस्टर मरवा दिया ख़वा कर के दिवार में चुनवा कर कुरूर्ता पुन हत्या करवा दिया कुरूर्ता पुन हत्या करवा दिया नेक्स्ट राजपुतों सिखों मराठों जाटों सतनामियों को अपना सत्रू बना लिया सत्रू बना लिया नेक्स्ट हिंदू अभिवादन जैसे प्रनाम प्रनाम इत्यादी पर रोक लगा दी नेक्स्ट बनारस का कासी विश्वनात मंदेर कमार कमार मतुरा का केशव राय मंदेर केशव राय मंदेर कॉमा गुजरात का सोमनाथ मंदिर को नस्ट करवा दिया नस्ट करवा दिया ओगया कम्प्लेट चाथ गयां? बेरी गुड बहुत अच्छे स्पेड़ा आप लोगों की नेक्स देर करशान पार्सियों के पसिद पर वा नौरोज पार्सियों के पसिद पर वा नौरोज पर दोख लगा दी नौरोज पर दोख लगा दी नेक्स्ट तीर कनिशन जिस प्रकार यह हो गया चादकन नकर रखमक पहलू जिस प्रकार इस पेन के फोले ने के फोले ने नेपोलियन का सरवनाज कर दिया था उस प्रकार डक्कन के फोले ने फोले ने और अंजेब का सरवनाज कर दिया सरवनाज कर दिया सत्रा सो साथ में और अंजेब की मृत्यू हो गई गई और अंजेब का मकबला महलाश्ट के और अंजाबाद में इस्थित है और अंजाबाद में इस्थित है चदकन ध्यान देंगे बहुत इंपार्ण कुष्टन है और जब दस्थित से आता है चदकन नकारात्मक क्या था और अंजेब में धालिमी गुरूप से कट्टर था चदकन मतांद था अगबर के बिलकुल विपुल था अगबर एक धर्मिर्पेक सासक था और अंजेब एक सामपदाइक सासक था अगबर सभी धर्मों का सम्मान कता था और अंजेव के वल इसलाम का सम्मान कता था बाकी धर्मों के पती आदर की भावना नहीं रखता था चदगन अगबर ने धर्मिर पिक्षता रूपी विचाधारा से मुगल समराज्य के इमारत को बुलंदियों तक पहुचाया था और अंजेव ने सम्मप्रदैक्ता रूपी विश्वियमन से मुगल कालीन इमारत को निस्तनबूत कर दिया बरबाद कर दिया पूरे तरीके से धरासाई कर दिया चदगन ध्वस्त कर दिया और अंजेव की नितिया मुगल समराज के पतन के लिए बहुत उत्तरदाई थी चदगन धार्मिक रूप से या मतान सासक हिंदू धर्म के पती कुरूर भावना रखता था तथा भारत को डारूल हर्ब अथात काफिरों का देश काता था जो कि इसलामें उस्वास न करते हों जो मुत्ती की पूजा करते हों वो काफिर है ये कहना था इसका चदगन ये भारत को डारूल-सलाम बनाना चाता था इसलामिक देश बनाना चाता था ये इसकी सोच थी इससे आपको ध्यान रखना होगा चदगन अगबर ने सिखों के साथ राजपुतों के साथ मराठों के साथ सब के साथ बेटर संबन्द इस्ठाफित किए लेकिन और अचेव ने सबों के साथ सतुत्रपुन करवाई की चादगन शिखों के नवे गुरुत एक बहदूर की हत्या कर उनके सिस को दिल्ली के चांदी चौक में लटकवा दिया चादगन जिनके नाम पर सिसगन गुद्वारा है दिल्ली के चांदी चौक में, इतना कुरूर था सीवा जी के पूतर संभाजी की कुरूर हत्या करवा दी और उनके मास को कुतों को खानों को के ले फेग दिया और उनके जो सरीर का जो चमळा था उसमें भूसा भरवा दिया जातगन सुशे कुरूता की पराकास्था थी ये अपने आपमें है न धन दिजेगा चदगन जार सरदार गोकला की हत्या करवादी और मरठा समरज्ज के संस्थापक सीवाजी के पुत्र संभाजी के पुत्र अथा सीवाजी के पौत्र साहू को मुगल कैद में नजर बंद कर दिया चदगन कटरता इसके मन में भरी भी थी है ना पालसियों के पसिद पर नोरोज पर लोक लगा दिया हिंदूओं पर फिर से तित्र यत्रकर और जजिया कर लगा दिया गैर मुसल्मानों पर चदगन जबकि अकबर ने इन पर लोक लगा दी थी चदगन बनारस का कासी विशुनात मंदिर मतुरा का केशव राय मंदिर गुजरात का सोमनात मंदिर पर भी इसने आकरमन कर दिया और इन्हें नश्ट कर दिया धुस्त कर दिया भरस्ट कर दिया चदगन चप गन, और अंज्जेब की नीतियां मुगल समराजि के पतन के लिए उत्तर दाई थी, इसलिए कहा जाता है कि जिस प्रकार स्पेन के फोरे ने, इस्पेन के फोरे ने नेपोलियन का सरुनाश कर दिया उसी प्रकार डक्षिनभाद के फोरे ने और अंजेब का सरुनाश कर दिया चरगन 89 वज़ की उमने में at the age of 89 years तलवाद लिए ये उत्तरभाद से दक्षिनभाद आता जाता रहा उत्तरभाद में आगर के सिखों और आच्पतों के विद्रोगों को दबाए तो फिर दक्षिनभाद में मराठे सर उठा ले जिनदगी इसकी इसी में बीद गई और इसलिए कहा गया है कि जिस प्रकार इस्पेन के फोरे ने नेपोलियन का सरुनास कर दिया था उसी प्रकार डक्कन के फोरे ने और अंजेब का सरुनास कर दिया सतर सु साथ इस्वी में इस साशक के मित्ति हो गई छादगन इसका मगबरा महराष्ट के और अंगाबाद में स्थित है धान रखेगा बहुत बहुत हिट कुस्टन है पुछेएगा कौन सा मुगल बात्सा भारत को दादूल हर्ब करता था और अंजेब दादूल हर्ब का ध्यान दिजएगा ताकि प्रत्योक्ता पर एक्षो में छादगन प्रस्त पूछे जाएं तो आपको दिक्कत ना हो आपको मुश्किलों का सामना छादगन किसी भी हाल में नहीं करना पड़े इस चीज को ध्यान दखेगा मनन किजएगा और अंजेब से जोए हुए हर पहल ने सर्धम संभाव की निती अपनाई वहीं और अंजेब ने धार्मी कटता की निती का परिशाय देते हुए मुगल समराज को पतन की और अगरिसर कर दिया इसलिए छादगन ध्यान रखेगा पूछेगा किस मुगल सासक की नितियां मुगल समराज के पतन के लिए सबसे ज जहों में है ना नेकस लिखेगा चादगन मुगल कालीन कला एवम संसक्रिटी लिखेगा चादगन स्थाप्त-अ कला इस थाप्त-अ कला लिखे हैं Ooh बाबर के समय स्थाप्त-अ कला बाबर के समय इस्थापत्य अकला बाबर के सिनापती मीर बाकी ने 1527 में उत्तर प्रदेश के आयुध्या में सर्यू नदी के ठट पर सर्यू नदी के ठट पर बाबर के नाम पर बाबर के नाम पर बाबरी महजिद का निर्मान करवाया था बाबरी महसिद का निर्मान करवाया था नेक्स्ट बाबर फलों फूलों बाग बगिचों का बेहद शौकिन सा सकता बेहद शौकिन सा सकता नेक्स्ट हरिम नहींगा हुमायू के समय इस्थापते कला हुमायू के समय इस्थापते कला लिखे हुमायू ने दीन पनाह नगर दीन पनाह नगर एवां उसके अंदर दीन पनाह महल महल का निर्मान दिल्ली में करवाया था नेक्स्ट दिल्ली में हुमायू के मकबरे का निर्मान इसकी पतनी हाजी बेगम या हमीदा बानो बेगम हाजी बेगम या हमीदा बानो बेगम बेगम ने ने लाल पत्थरों से करवाया था इस इमारत को इस इमारत को ताज महल का पूर्व गामी गामी कहा जाता है ताज महल का पूर्व गामी कहा जाता है क्योंकि इस इमारत को देख कर ही साजहा ने इस इमारत को देख कर ही साजहा ने आगरा में ताज महल पनवाया था ताज महल पनवाया था next हुमायू के मगबरे के साथ चार अन्य मगबरे भी मौजूद है हुमायू के मगबरे के साथ चार अन्य मगबरे भी मौजूद है next अकबर के समय स्थापत्य कला अकबर के समय स्थापत्य कला अकबर ने फतेपूर शिक्री सहर के स्थापना की फतेपूर शिक्री सहर के स्थापना की तथा इसे मुगल समरज की राजधानी बनाया था मुगल समरज की राजधानी बनाया था राजधानी बनाया था Next अक्बार ने तीन लाल किले बनवाए थे अगबर ने तीन लाल किले बनवाए थे नमब एक आगरा का लाल किला आगरा का लाल किला नमब दो इलाहबाद का लाल किला इलाहबाद का लाल किला नमब तीन लोहर का लालकिला लोहर का लालकिला अक्बर ने अपने राजधानी फटेपुश शक्री में शक्री में निम्न इमारतों का निर्मान करवाया था निम्न इमारतों का निर्मान करवाया था नमब एक जोधा बाई का महल जोधा बाई का महल नमब दो बीदबल का महल महल नमती मर्यम उज्यमानी मुगल सुल्टान के मुगल बात्साहों के सबसे प्री पत्नी को मर्यम उज्यमानी का उपाधी मिलता था मर्यम उज्यमानी का महल नेक्स्ट इबादत खाना इबादत खाना नेक्स्ट पंच महल पंच महल इसमें बौध प्रभाव नजर आता है बौध प्रभाव नजर आता है सेख सलीम चिस्ती का मक्बरा सेख सलीम चिस्ती का मक्बरा नेक्स्ट गुचरात विजय के उपलक्ष में उपलक्ष में अकबर ने अकबर ने बुलंद दर्वाजा का निर्मान बुलंद दर्वाजा का निर्मान अपनी नही रजधनी फतेपुश शिक्री में में किया था यह भारत का लाल पथरों से निर्मित सबसे उचा दर्वाजा है सबसे उचा दर्वाजा है दर्वाजा है छटगन ध्यान दिजेगा क्या सवाल पुछे जाएंगे पुछेगा निर्मिकित में से कौन सा लाल किला अकबर ने नहीं बनवाया था नमबर एक आगरा का लाल किला नमबर दो लहौल का लाल किला नमबर तीन दिल्ली का लाल किला नमबर चार इलहाबाद का लाल किला शटगन दिल्ली का लाल किला अकबर ने नहीं बनवाया था साजहा ने बनवाया था चरण फिर आपसे पुछेगा इसी क्रम में ध्यान दिजेगा पुछेगा फटेपूस चिकरी की स्थापना किसने की थी किस मुगल बात्सा ने फटेपूस चिकरी की स्थापना की थी अगबर ने की थी किस मुगल बात्सा ने फटेपूस चिकरी को मुगल समराज की नहीं रा बड़ार बुलन दर्वाजा पंच महल पूछेगा 5 महल में किस प्रकर का प्रभाव नजर आता है बहुत प्रभाव नजर आता है चर्गन कि इस्ते है बीरबल के महल जोधा बाई के महल मर्या मुजमानी का महल इत्यादी तो बनवाया ही पंच महल का भी निर्मान कर baked था चाटगन इबादत खाना का भी निर्मान इसने फटेपूस शिक्री में करवाया था जो पंदर सु पछतर में स्थापित किया गया और पंदर सु आठतर में सभी धर्मों के लिए खोल दिया गया था चाटगन गुजरात विजय के उपलक्ष में अकबर ने कौन सा पसिद से मत 35 किलोमेटर दूर है फटेपूस शिक्री ताज महल का तो दिदार करें ही करें प्रेम और महबद का पतिक फटेपूस शिक्री जाना भी ना बूलें अकबर की रास्थानी है ना ध्यान रखेगा फटेपूस शिक्री कहां है उत्तर-प्रदेश में आग्रा के निकाट सित है तो च्छादगन अगबर दोरा बनाई गई हर एक इमारतों के नाम को यार रखेगा बहुत बहुत इंपर्टन्ट है और पत्युक्ता प्रेक्षाओं बहुत जबदर सुप से आता है कि अगबर ने कौन-कौन से इमारतों का निर्मान करवाया था किसमें कौन सा प्रभावन ज़राता है ये भी आप कुध्यान में रखना है ये भी मनन करना है ये भी याद रखना है ये भी स्मरन करना है बहुत बहुत इंपरेंट है ये भी च्छादगन प्रतुक्ता प्रेक्षाओं के लिए है तो आप सबहों को मेरे सुपकामनाए सुबा सिन्वाद